बालों को जल्दी से लंबा घना बनाना चाहते हैं, दो मुँहे बालों की समस्या है, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, बालों की ग्रोथ नहीं हो पा रही है, तो आज मैं आपके लिए कमाल की रेमेडी लेकर के आई हूँ, जिससे आप अपने बालों को लंबा घना खूबसूरत बना सकते हैं। आजकल बाल झड़ने की समस्या आम हो गई है, बालों में गंजापन आ रहा है, तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इससे नए बाल उगेंगे, बालों में घनापन आएगा, बालों की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से होगी। डैंड्रफ की समस्या है तो जड़ से ख़त्म होगी। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल Laxmis kitchen magic में आप सबका स्वागत है। Video अगर थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो इसे लाइक और फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देरी ना करते हुए Video को शुरू करते हैं। अपने बालों में हमेशा नेचुरल चीज़ों का ही इस्तेमाल करें, इससे बाल हमारे बहुत ही हेल्दी रहते हैं। तो यहाँ पर आपको चावल लेने हैं, चावल आपके पास जो है वो ले सकते हैं। चावल में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे बालों को हेल्दी रखते हैं। चावल एंटीऑक्सीडेंट से भरा होता है जो हमारे बालों को लंबा व घना बनाता है, बालों की जड़ों को मजबूत करता है। चावल का इस्तेमाल अगर अपने बालों में आप हमेशा करते हैं, रेगुलर करते हैं, तो इससे आपके बाल बहुत ही हेल्दी बने रहेंगे। तो यहाँ पर आपको देखिए एक बर्तन में चावल ले लेना है, इसमें पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से वॉश करना है ताकि इसके अंदर जो भी केमिकल हो, पाउडर मिक्स हो, वो सभी निकल जाए और ये हमारे बालों को नुकसान करता है। तो अच्छे से वॉश करने के बाद इसमें पानी डाल देना है और आपको फ़िल्टर पानी का ही इस्तेमाल करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे आपको चाहे तो आप ओवरनाइट रख सकते हैं या फिर छः से सात घंटे के लिए आप इसे रख दें ताकि चावल के जो गुण है वो पानी में अच्छे से आ सके। तो यहाँ पर मैं इसे छः से सात घंटे के लिए रख रही हूँ। इस रेमेडी के लिए हमें चावल के पानी का ही इस्तेमाल करना है। तो अच्छे से इसको हम सोख होने के लिए रख देंगे। जब तक ये सोख हो रहा है तब तक चलिए हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ लेना है आपको एलोवेरा लीव। तो मैंने यहाँ पे प्लांट का लिया है और आपको भी प्लांट का ही लेना है। जब भी आप एलोवेरा लीव्स को काटते हैं तो थोड़ी देर के लिए इसको खड़ा कर दें ताकि इसका जो पीला पार्ट है वो निकल जाए और ये हमारे बालों को नुकसान करता है, बालों के लिए अच्छा नहीं होता है। अगर आप मार्केट का एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करती हैं तो वो आपके बालों को उतना फ़ायदा नहीं करता है। तो अगर आप प्लांट का लेते हैं तो ये आपके बालों को हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा नहीं है तो आप नर्सरी से ला करके ज़रूर घर में लगाइए, बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। तो देखिए इस तरह से दो भागों में से डिवाइड कर देना है और इसका जेल निकालना है। तो मैंने यहाँ पे ग्रेटर लिया है और ग्रेटर से इसको अच्छे से देखिए ग्रेट कर लेंगे ताकि इसका जो भी जेल है वो आसानी से निकल जाए।
एलोवेरा हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। एलोवेरा में बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी होता है जो हमारे स्कैल्प को नमी प्रदान करता है। तो यहाँ देखिए एलोवेरा का जेल बहुत ही अच्छे से निकल चुका है। तो दो चम्मच भर करके आपको एलोवेरा जेल लेना है। एलोवेरा जेल हमारे बालों को लंबा घना बनाता है, बालों को मजबूती देता है। अगर आपको डैंड्रफ की समस्या है तो उसे जड़ से ख़त्म करता है। तो यहाँ देखिए चावल जो मैंने सोख करके रखा था वो बहुत ही अच्छे से सोख हो चुका है और चावल के जो गुडनेस है वो पानी में आ चुका है। तो पानी का कलर देख सकते हैं चेंज हो गया है। तो यहाँ देखिए हम इसे छान लेंगे और हमें पानी का ही ज़रूरत है। और इस पानी को आप चाहे तो स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसे आठ से दस दिन आप स्टोर करके रखें। एक स्प्रे बोतल में भर करके आप फ्रीजर में इसे रख सकते हैं और अपने बालों में इसे अप्लाई करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। जब भी आप Shampoo करने जाते हैं तो उससे 30 मिनट पहले आप अपने बालों में अप्लाई करें। उसके बाद आप चाहे तो नॉर्मल पानी से भी बालों को वॉश कर सकते हैं, नहीं तो आप Shampoo कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड्स। चावल का पानी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे बालों को हेल्दी बनाता है, हमारे बालों को बहुत सी घना और चिकना बनाता है। तो यहाँ पर देखिए एलोवेरा का जो जेल है वो हम पानी में डाल देंगे और इसे हम बड़े बर्तन में डाल देते हैं ताकि इसे मिक्स करने में आसानी हो जाए। मैंने इसमें फ्रेश एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया है जो कि डैमेज बालों को रिपेयर करेगा, साथ ही हमारे बालों को हेल्दी रखेगा, बालों को पोषण देगा। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और इसके बाद आपको लेना है यहाँ पर विटामिन ई की कैप्सूल। तो फ्रेंड्स ये मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगा। ई फोर हंड्रेड की कैप्सूल आती है, बहुत ज़्यादा इसकी प्राइस नहीं है, तीस से पैंतीस रुपये में आपको मिल जाएगी और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। विटामिन ई की कमी से हमारे बाल झड़ते हैं, बालों में गंजापन आता है। तो एक कैप्सूल आपको लेनी है और विटामिन ई का जितना भी ऑयल है वो सारा ही हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। और आप विटामिन ई की कैप्सूल खा भी सकते हैं, लेकिन डॉक्टर के परामर्श से खाएं, क्योंकि सबको सूट नहीं करता है। तो आप ज़रूर पहले परामर्श कर लें, उसके बाद ही इसको खाना है। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसमें डालना है Shampoo. तो जो आप Shampoo का यूज करते हैं आप वो Shampoo ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्लिनिक प्लस लिया है और एक पाउच है, देख सकते हैं, इतना ही काफ़ी होता है। एक चम्मच के बराबर आपको लेना है और आप जो Shampoo का यूज करते हैं आपको वही लेना है। ऐसा नहीं कि मैंने जो बताया आपको वो यूज करना है, बिल्कुल भी नहीं। आपके बालों को जो सूट करता है आप उस चीज़ का इस्तेमाल करें, आप उस रेमेडी का इस्तेमाल करें जो आपके बालों को सूट करे, तभी आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। कोशिश करें हर्बल Shampoo का यूज करें।
और फ्रेंड्स, हमारे जो बाल झड़ते हैं, हमारे बाल डैमेज होते हैं, उसका सबसे बड़ा कारण होता है कि बालों में बहुत ज़्यादा केमिकल वाले प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना। तो अपने बालों में केमिकल वाले चीज़ों का इस्तेमाल ना करें और मार्केट से लाया हुआ डाई का भी इस्तेमाल अपने बालों में ना करें। अगर बाल सफ़ेद हो गए हैं तो बालों में केमिकल वाले डाई का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, उससे बाल और भी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इसको अच्छे से हाथों से ही मिक्स कर लेना है ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। और देखिए, एलोवेरा जेल भी बहुत ही अच्छे से पानी में मिक्स हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसे अपने बालों में अप्लाई कैसे करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। तो इसे आपको लगाना है, जब आप shampoo करने जाते हैं तो उससे 10 मिनट पहले आपको इसे अपने बालों में लगाना है। अच्छे से मसाज कर लीजिए, इसमें shampoo है तो अपने आप ही झाग हो जाएगा। 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद आप नॉर्मल पानी से अपने बालों को वॉश कर लीजिए। वीक में आप इसका इस्तेमाल 3 दिन करें और रिजल्ट आपको हैरान कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है क्योंकि इसमें मैंने चावल के पानी का इस्तेमाल किया है और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बालों को अगर जल्दी से आप लंबा घना बनाना चाहते हैं तो इस रेमेडी का इस्तेमाल कीजिए, 100% रिजल्ट मिलेगा। आप इसे ट्राई कीजिए और रिजल्ट हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। इस रेमेडी का आप लगातार यूज करें, आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं। वीडियो अगर थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है तो इसे फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कर दें। और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप देख पाएँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।